Welcome again. आज मैं बताने जा रहा हूँ टीबीएम कैसे फिक्स करते हैं, आरएल कैसे फिक्स करते हैं एक जगह से दूसरे जगह ऑटो लेवल मशीन से। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो सिविल में इंटरेस्ट रखते हैं, मुझे काम करना है तो ये ऑटो लेवल मशीन को चलाना आना चाहिए कि सिविल का सबसे फर्स्ट वर्क होता है सर्वे। ये देख रहे हैं आप, ऑटो लेवल मशीन से ऑटो लेवल shift किया जा रहा है, सेट किया जा रहा है, उस मशीन से ये रीडिंग बीएस देखा जा रहा है। देखिए ये पहला रीडिंग स्टाफ रीडिंग 1220 आया है, इसको रीडिंग देखा गया। अब then after क्या करेंगे कि आपको इस स्टाफ को मूव करेंगे। देखिए दूसरे जगह आ गया, जो विजुअल होना चाहिए 30 मीटर से ज़्यादा डिस्टेंस मत लीजिएगा, नहीं तो एरर आ सकता है। एक बार में आप सोचे जितना विजुअल नहीं, आप परफेक्ट दिखाई देना चाहिए स्टाफ रीडिंग। देखिए उस तरह से आप रखा गया है, और ये जो रखा गया है स्टाफ, यहाँ ये आपको मूव नहीं करना है, एक फिक्स पॉइंट यहाँ भी एक होना चाहिए, ताकि टेम्प्रोरी इसको फिक्स ही कर दीजिएगा, ताकि देखिए मशीन को अब वहाँ से दूसरे जगह लाया जा रहा है और इसको हिलाना नहीं है, मूव नहीं करना है। इसी पे फिर हम बीएस देखेंगे। ओके, देखिए हमने मशीन को यहाँ रख दिया, फिर इस मशीन को सेट करेंगे और सेट अच्छे तरह से करना है ताकि ये मशीन हिल ना पाए। बबल्स को सेट किया जा रहा है, देखिए ये बबल को सेट किया जा रहा है। बबल अगर आपको सेट करने नहीं आता है तो मैं वीडियो बना चुका हूँ, प्ले लिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। ऑटो लेवल सीखने के लिए मैं अलग से एक प्ले लिस्ट बना दिया हूँ। ओके, तो आप लोग सीख सकते हैं कि कैसे बबल, देखिए बबल सेट हो गया। ओके, देखिए जहाँ पे हमने एफ एस देखा था वो देखिए वहीं स्टाफ एकदम खड़ा है, और मुझे क्या करना है उसको देखना है, उसका रीडिंग याद करना है। सॉरी, याद करके रख लीजिए, नोट कर लीजिए, नोट कीजिए एक रजिस्टर में, देखिए साथ साथ में नोट भी किया जा रहा है, उस रीडिंग को पढ़ लीजिए। ओके, एकदम केयरफुली देखना है। यह है एक्सपीरियंस लिस्ट काउंट, आरएल में पाँच एम एम जो होता है लिस्ट काउंट, लेकिन एक्सपीरियंस बेस में आपको ये देखना है कि पाँच एम एम, दो एम एम, एक एम एम भी पढ़ना है ताकि कोई मिस्टेक ना हो यहाँ तक ट्रांसफर। अब देखिए मुझे इस पॉइंट पे पहले से मैं फिक्स करके रखा हूँ कि मुझे इसको टीबीएम बनाना है, उसको उसी पे देख रहे हैं। तो अब मशीन को आपको वहाँ पे देखना है, ठीक है, ये देखा जा रहा है। अब मुझे क्या करना है कि मुझे क्लोज करना है, तो क्लोज करना है तो आप बीएस देख लीजिए, मैं आपको पूरा कैलकुलेशन बता।
अभी अभी अपन क्या किए हैं उसका कैलकुलेशन करना है। रीडिंग देखना तो आसान है, मैं आपको इसके बारे में बता दूं, कैलकुलेशन थोड़ा डिफिकल्ट होता है, वो समझना होता है। तो अभी अपन क्या किए हैं कि जिस पॉइंट से आरएल shift किए हैं उसका डिस्टेंस लगभग 100 मीटर के बराबर है, लगभग।
ठीक है, अब क्या किए हैं कि अपन मशीन सेट किए हैं, इस, इस पॉइंट ये हम आपको दिखाए हैं कि यहाँ जानते हैं आरएल यहाँ हंड्रेड है। ओके, तो यहाँ से एक रीडिंग लिए हैं, अभी अभी आपको दे, देखे हैं साइड में किए हैं, यहाँ से रीडिंग लिए हैं, फिर एक रीडिंग यहाँ लिए हैं। ये विजुअल पॉइंट नहीं था इस मशीन से, और हंड्रेड मीटर जो दूरी भी ज्यादा हो रहा है, यानी कि हम सही से स्टाफ रीडिंग पढ़ नहीं पाते हैं, गलत होता है, तो ये लेवल ट्रांसफर करते हैं। इसमें 30 मीटर से ज्यादा रीडिंग दूरी पे नहीं देखते हैं। ओके, तो अगर हम बात करें तो ये 100 मीटर का था, दो बार चेंजिंग करने में हमने यहाँ तक देखा। तो अब क्या किए हैं कि पहला रीडिंग हो गया आपका, फिर ये एफ एस, ये एफ एस होता है, ये ध्यान दीजिएगा, ये एफ एस इसी से। अब क्या किए हैं दोबारा कि ये सीपी चेंज पॉइंट अपन किए हैं, तो ये इसी पे देखें तो ये इसका बी एस हो गया और ये एफ एस हो गया। ओके, अब क्या करना है कि एक बार आप यहाँ ले गए हैं अपन, यहाँ से भी यहाँ लाके देखना है कि ये हंड्रेड इसका आरएल जानेंगे और इससे यहाँ ट्रांस क्लोज ट्रांसवर्स करेंगे, इसी को बोलते हैं क्लोज ट्रांसवर्स। तो क्लोज करेंगे ताकि ये हंड्रेड आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तभी इसको फिक्स मानेंगे, ये इसको फिक्स कर देंगे, यानी टीबीएम टेम्पोररी बेंचमार्क, या इसको आरएल लिख सकते हैं, ये बेंचमार्क बीएम हो सकता है इसके रेफरेंस में, कब, जब क्लोज ट्रांसवर्स करेंगे तब, समझ गए। अब मैं एक और बात बता दूं, इसका रीडिंग अपन क्या देखें, पहला रीडिंग देखिए, आपको जब देखें बीएस देखें, थोड़ा एक ये फॉर्मेट बना लीजिए, एक आईएस होता है, यहाँ तो आईएस है, इंटरमीडिएट साइड नहीं है, एफएस आपका एच, एच आई और आरएल। आरएल पहला क्या है, हंड्रेड यहाँ है, ओके हंड्रेड यहाँ है। अब क्या करें, बीएस पहला रीडिंग क्या देखें, one point two two zero. Calculation मैं आपको बताऊंगा। डायरेक्ट एफ एस देखे हैं one point four two three, okay. फिर ये रीडिंग इसी के सामने बैक साइड यहां आ जाएगा, तो ये देखिए अपन one point zero two five. अब जस्ट अब जब मशीन आपका यहाँ सेट हो गया, ये भी देख लीजिए, तो अब ये देखेंगे डायरेक्ट यहाँ पर देखें तो ये रीडिंग अपन देखे हैं पॉइंट नाइन फोर टू, समझिएगा। अब क्या किए हैं कि फिर यही मशीन था और इसी मशीन से फिर हम इस पे देखेंगे तो सेम रीडिंग आएगा। अगर मशीन चेंज किए होते तो डबल मतलब दूसरा रीडिंग आ जाता, लेकिन अपन मशीन चेंज नहीं किए रिवर्स करने के लिए, तो रिवर्स करने के लिए रीडिंग फिर इसी, इसी पे देखे हैं तो ये आपका बीएस हो जाएगा, यानी फिर उल्टा चलेंगे तो ये बीएस फिर रीडिंग देखेंगे तो बीएस कितना देखें point nine four two, machine change नहीं किए हैं। ओके, फिर यहाँ पे आ जाएंगे तो यहाँ पे आएंगे तो ये एफएस हो जाता है। एफएस में कितना रीडिंग देखें अपन, One point two three zero. एक डाउट आपके मन में आ रहा है, मैं आपको क्लियर करूँगा कि ये पॉइंट फोर टू कैसे हो गया, ये मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। फिर अपन इस पॉइंट पे आ गए, फिर मशीन को यहाँ सेट किए और यहाँ सेट करने के यहाँ रीडिंग देखें तो ये रीडिंग बी एस में आ जाएगा, 1.124 आया है। फिर अपन इसी पॉइंट पर जो आर एल जानते हैं उस पर आ जाएँगे, तो ये रीडिंग आया है आपका point seven, point seven one four आया है। ओके, ये आ गया वन फोर आ गया। अब मुझे कैलकुलेट करना है एच आई और आर एल, आर एल, ठीक। उससे पहले मैं बता दूँ कि ये इसका ऑटो लेवल का लिस्ट काउंट कितना होता है आपका पाँच एम एम, पाँच एम एम तक। जैसे कि आपको मैं एक बता दूँ कि थोड़ा आप जब ऑटो लेवल के अंदर जब देखेंगे तो इस टाइप देखें दो ये क्रॉस हेयर होते हैं, ठीक है। तो ये बीच का यहाँ रीडिंग देखते हैं, समझते हैं बात को। अब जरा समझिएगा कि ये कैसे आया है, चौदह सौ तेईस एम एम कैसे है, ये पच्चीस एम एम होना था, लिस्ट काउंट पाँच एम एम है तो या तो चौदह सौ बीस होना चाहिए था, यही है अब कंफ्यूजन एक है ना। तो ये देखिए, ये जब भी आर एल शिफ्ट करते हैं तो केयरफुली एक्सपीरियंस बेस पे इसको एज्यूम करते हैं कि पाँच एम एम के अंदर है, कहाँ है। देखिए ये ब्लैक जो पट्टी जब देखते हैं स्टाफ जो देखेंगे तो ये कितना रहता है, पाँच एम एम ये होता है और पाँच एम एम व्हाइट वाला होता है। जब हम इसको जब देखेंगे फोकसिंग करेंगे तो लगभग ये सेंटर में जब आएगा, मान लीजिए यहाँ आ रहा है, तो अब देखिए अब इसको क्या बोल सकते हैं, मान लिया जाए कि ये, ये क्या है, ये दस एम एम तक आया, मान लीजिए पाँच दस पाँच पंद्रह यानी पंद्रह एम एम आ गया, माने कि वन पॉइंट वन फाइव है ये रीडिंग यहाँ तक। लेकिन जब यहाँ करना है तो क्या आपको बोलेंगे बीस तो बोल नहीं सकते हैं, तो इसमें आपको एवरेज लेना होगा, तो इसको दो एम एम या तीन एम एम बोल सकते हैं, यानी कि one point one five three M M बोल सकते हैं। तो यही होता है, यह इसी तरह से ये रीडिंग और ये रीडिंग देखा गया अनुभव के अनुसार पे कि उतना हो सकता है कि ताकि हमारा एरर कम से कम यहाँ पे एरर आए, जब हम क्लोज करें तो पाँच दस एम एम बीस एम एम ना आए। अगर आप यहीं दो दो एम एम कितना रीडिंग है, सपोर्ट डेट की हम रीडिंग कितना लिए हैं, one two three four five six seven eight. अगर लिस्ट काउंट अगर देखते हैं तो लगभग मान लीजिए इसमें हो सकता है गलत, मतलब बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है, तो हो सकता है पाँच दस एम एम में एरर आ सकता है। इसलिए हम एकदम गेस करेंगे लगभग ये कितना है, एकदम जब भी लेंगे सावधानी पूर्वक लेते हैं आरएल जब ट्रांसफर करते हैं तो। ओके, अब इसको कैलकुलेशन करना है तो कैलकुलेशन कैसे करते हैं मैं आपको बता दूँ कि एच आई निकालने के लिए होता है R L plus B S.
ओके, और आर एल इक्वल टू होता है H I minus F S या आई एस। ओके, यही दो फॉर्मूला यूज करके पूरा आर एल निकाल लेंगे। समझिए थोड़ा, एक बार समझिए कि आ, आ, height of instrument F S निकालने की ऐसा क्यों फॉर्मूला होता है। तो आप सोचिए कि हम इंस्ट्रूमेंट की जो लेवल होता है, ये हाइट, इसके रेफरेंस में हाइट निकाल रहे हैं, तो हाइट निकालने के लिए क्या होगा, तो इसके रेफरेंस में आप सोचिए कि ये जो स्टाफ रीडिंग आएगा यहाँ से यहाँ तक, और जो ये इसको माने हैं जो बेंच मार्क, उसका जो प्लस कर देंगे तो ये आपका इसका आर एल प्लस ये कर देंगे तो लेवल आ जाएगा हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। अब इसको करना है तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट से ये घटा देंगे तो यहाँ का लेवल मालूम चल जाएगा और मुझे यहाँ का लेवल माइनस मालूम चल जाएगा। समझ रहे हैं? ऐसा ही होता है ये फॉर्मूला समझने के लिए, थोड़ा ध्यान से समझिए। अब क्या करना है कि अब क्या करना है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालना है तो एच आई कैसे निकलेगा, दिस प्लस दिस करेंगे, तो दिस प्लस दिस करेंगे तो one zero one point two two zero. अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि अब इसका आर एल एच आई निकल गया, समझ गए। जब एच आई निकल गया तो इस पॉइंट का आर एल मुझे चाहिए, तो इस पॉइंट का आर एल कैसे निकलेगा, दिस माइनस दिस, जैसे आर एल लिखा गया है H I minus F S, तो दिस माइनस दिस करेंगे तो दोनों माइनस कीजिए तो इसका आर एल निकल जाएगा 99.797। अब देखिए आप इसका आर एल जान गए, ठीक है। और जब आर एल जान गए तो मशीन तो चेंज हो गया यहाँ पे, जब मशीन चेंज हो गया तो इसका आर एल जान गया तो ये मशीन है तो ये बी एस हो गया, तो आपका एच आई और निकालना पड़ेगा, चेंज पॉइंट हो गया। तो अब इसका एच आई कैसे निकला, दिस यहाँ का आर एल यानी कि ये आर एल प्लस में ये, तो ये कर दीजिए एच आई निकाल दीजिए तो ये आएगा hundred point eight double two. देखिए ये निकल गया। ओके, तो अब इस पॉइंट का आरएल यही तो मुझे शिफ्ट करना था, तो ये जब शिफ्ट करना है तो ये कैसे दिस माइनस दिस, ये रीडिंग लिए हैं आप, दिस माइनस दिस, तो दिस माइनस दिस करिएगा तो ये आपका आ जाएगा कितना ninety nine point double eight. अब थोड़ा समझिए, जब इस पॉइंट का आरएल मालूम चल गया तो आपने क्या किया, रिवर्स जाने लगा, मशीन यहीं रखे हैं रिवर्स जाने के लिए, मशीन को डिस्टर्ब नहीं, रिवर्स जाना तो क्यों डिस्टर्ब करेंगे, तो आपने इसको फिर क्या रीडिंग लिए है, तो यही सेम रीडिंग लिए है, तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट सेम होगा, क्योंकि हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट चेंज नहीं होगा। फिर भी आप बी एस देख लीजिए, अब ये निकालिए गया तो इसका आर एल ये आप प्लस में इस पे जो बी एस निकले थे, जो आप रीडिंग लिए थे एफ एस, यही बी एस हो जाएगा, एफ एस को बी एस, तो ये, ये प्लस करेंगे तो इसका आर एल भी height of instrument hundred point eight double two. समझ रहे हैं ना कि अब क्या करेंगे, इस पे रिवर्स जा रहे हैं हम, समझ रहे हैं। जब हम रिवर्स जाते हैं तो क्या करते हैं, एफ एस बी एस बन गया, तो ये रीडिंग मैंने बताया था, और इसमें से यही हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट रहेगा क्योंकि हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट चेंज नहीं हुआ है, तो ये हो गया हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। अब इस पे क्या करें, अब इसका रीडिंग इसका देख लीजिए, आर एल निकाल लीजिए। तो जब इस मशीन से आर एल निकालिएगा तो इसका आर एल हो जाएगा, निकालिए ninety nine point ninety nine point five nine two. Okay, अब देखिए कोई गारंटी नहीं है कि जब दोबारा रीडिंग लें तो यहीं पे लेंगे। अगर कोई गारंटी, ये स्टाफ यहाँ भी रख सकते हैं, कोई फिक्स नहीं कि यहीं पे रखना है। याद है तो अच्छी बात, अगर रखेंगे तो सेम रीडिंग आएगा, सेम आरएल आएगा। जैसे कि जब ये जब जाते समय ये आरएल आया था तो इधर से भी ये आना चाहिए था, लेकिन ये कोई गारंटी नहीं कि यही है। ध्यान दीजिए, नहीं तो आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ओके, तो यहाँ नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब उसके बाद जब आपका ये आ गया, जब मशीन आप फिर आप चेंज करेंगे तो चेंज करेंगे तो इसी पे रखेंगे, यहाँ मान लीजिए तो इसका आरएल से, तो इस आरएल का जो आया आपको ये प्लस कर देना है, तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ जाएगा। तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आएगा hundred point seven one six. अब देखिए मशीन आपका यहाँ आ गया, मशीन कोई गारंटी नहीं है, मशीन आप यहाँ भी हो सकता है, मैं आपको बता दूं। जब यहाँ से यहाँ रीडिंग देखेंगे, जब यहाँ से यहाँ रीडिंग देखेंगे तो आया था 714, तो दिस माइनस दिस, तो ये रीडिंग आ गया hundred point zero zero two. अब देखिए थोड़ा ध्यान दीजिए, ये कितना आना चाहिए, 100 आना चाहिए, लेकिन 2 एम एम का एरर तो कोई माने नहीं रखता है। 2 एम एम का एरर यहाँ से 100 मीटर में 2 एम एम आया है, तो आप इसको 1 एम एम कंसीडर कर दीजिए, तो इसका आर एल कितना हो जाएगा, आर एल यही आर एल था ना, कौन सा आर एल है आपका, यहाँ पे लाए थे ये 99.88, ये आर एल यही तो आप shift किए हैं ये और यहाँ इस पॉइंट पे, तो ये आपका हो गया। तो इसको 1 एम एम प्लस माइनस कर दीजिए, प्लस कर दीजिए या माइनस कर दिए, 2 एम एम तो 1 एम एम कर दीजिए, तो 99.889 ये आर एल फिक्स हो गया। तो इस तरह सावधानी पूर्वक आर एल shift करते हैं। अगर आप सबको कोई।